2014 में मोदी लहर चली, उस दौरान उम्मीद जताई गई कि अच्छे दिन आएंगे, लेकिन आज ताज्जुब होता है कि मोदी सरकार के 5 साल पूरे होने को आए हैं, मगर अच्छे दिन अभी तक नहीं आए हैं। गुजरात की हवा अब बदल रही है। गुजरात में उत्तर भारतीयों के बुरे दिन आ गए हैं। महाराष्ट्र के बाद अब गुजरात की धरती भी उत्तर भारतीयों के लिए सुरक्षित नहीं है। आलम यह है कि अब तक 20,000 भारतीयों के पलायन की खबरें सामने आ चुकी हैं और राजनीतिक दल आरोप प्रत्यारोप के खेल खेलने में लगे हैं।
गुजराती हमेशा से अपने दोस्ताना व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। यहाँ के लोग दूसरी संस्कृति के लोगों का भी दिल खोलकर स्वागत करते हैं। गुजरातियों ने ईरान से आए पारसियों को भी दूध में शक्कर की तरह अपना बना लिया था। गुजराती समुदाय के लोग आपको दुनिया भर में मिलेंगे और यहाँ वे बाहरियों का भी बेझिझक welcome करते हैं। पर पिछले कुछ दिनों से माहौल बदला बदला सा दिख रहा है। दरअसल साबरकांठा में 28 सितंबर को 14 महीने की मासूम से रेप में जब बिहार से आए एक कामगार का नाम सामने आया तो गुजरातियों का गुस्सा भड़क उठा। एक कामगार की करतूत का असर ये हुआ कि पूरे उत्तर भारतीयों का विरोध शुरू हो गया। सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो भी सामने आए जिसमें यूपी, बिहार के लोगों को जल्द से जल्द गुजरात से चले जाने की धमकी दी गई है। कई उत्तर भारतीयों पर हमले भी हुए। दावा किया जा रहा है कि यूपी और बिहार से 2 जून की रोटी कमाने गुजरात गए पचास हजार से ज्यादा लोगों को पलायन के लिए मजबूर होना पड़ा। हालांकि प्रशासन मामले में टाल मटोल कर मामले पर पर्दा डालना चाहती है। बहाना ये बनाया गया कि लोग त्योहार होने के कारण अपने घरों की ओर जा रहे हैं। पुलिस प्रशासन की माने तो उत्तर भारतीयों पर हुए हमलों में अब तक कुल बयालीस केस दर्ज हो गए हैं और तीन सौ बयालीस लोग गिरफ्तार किए गए हैं। यूपी बिहार के लोगों के साथ हिंसा के इन मामलों से, से गुजरात के कुल छह जिले प्रभावित हुए हैं। मेहसाणा में पंद्रह केस दर्ज हुए हैं, जिसके तहत उन्यासी लोग गिरफ्तार किए गए हैं। साबरकांठा में ग्यारह केस और पिचानवे गिरफ्तारी, अहमदाबाद में सात केस और तिहत्तर गिरफ्तारी, गांधीनगर में तीन केस और सत्ताईस गिरफ्तारी, अहमदाबाद ग्रामीण में तीन केस और छत्तीस गिरफ्तारी, अरावली में दो केस और बीस गिरफ्तारी और सुरेंद्र नगर में एक केस और दो गिरफ्तारियां हुई। इसके अलावा सोशल मीडिया पर नफरत फैलाने वाले और भड़काऊ पोस्ट करने के आरोप में छह लोगों को गिरफ्तार किया गया। हालांकि इन सभी के बीच यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुजरात के मुख्यमंत्री से बात की और सुरक्षा की जानकारी मांगी, जिस पर गुजरात के सीएम ने इस तरह की तमाम घटनाओं पर सख्त एक्शन लेने का भरोसा दिखाया है। ANV NEWS के लिए विनीत शर्मा की रिपोर्ट।
देश और अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए आप ANV NEWS YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।